सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Class 12 English का ये अगला चैप्टर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग चैप्टर है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी ला देने वाली चैप्टर है। इसमें ऐसे ऐसे कहानी है, मतलब पूरी जब मैंने कहानी को पढ़ा, इस तीसरे चैप्टर की पूरी कहानी को पढ़ा तो मुझे बहुत हंसी आ रही थी। जैसे कि मान के चलिए कि अगर कोई कहानी आप पढ़ रहे हो और बहुत एक्साइटिंग हो, माने कुछ ऐसे ऐसे पात्र हो जो अपने आप को बढ़ा चढ़ा करके बातें करे और किसी से मिलने के लिए अपने आप को ऊंचा दिखाए, तो ज़रा सोचिए कि कितना हंसी आती है। तो फाइनली आज के इस वीडियो में Class 12 English का next lesson a pinch of snuff नामक चैप्टर, जिसके हिंदी में कहते हैं सुंघनी की एक चुटकी। नाम भी अजीब है ना। कहानी जो है ना, कहानी ये चैप्टर एक शॉर्ट स्टोरी है। यूँ कहो तो इस स्टोरी को जब मैं पढ़ रहा था तो भले ही शॉर्ट स्टोरी हो, लेकिन मैं पढ़ते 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 अंत में थक गया और इसका संक्षेपण बनाने में मुझे काफ़ी मेहनत और मशक्क़त करना पड़ गया। ये जो भी आपका चैप्टर होता है ना, चाहे प्रोज हो चाहे पोएट्री हो, उससे समरी क्वेश्चन पूछता है। समरी 5 नंबर के लिए आता है और देता है कि दिए गए चैप्टर का शॉर्ट समरी लिखिए। बोले तो समरी ही लिखिए। समरी का मतलब ही होता है संक्षेपण करना। किसी भी लंबे कहानी को संक्षेप में लिखना ही समरी कहलाता है। और फाइनली आज हम आपकी भाषा में, जो आम तौर से इंग्लिश बोलचाल में, हम लोग जो इंग्लिश बोलचाल में अपनी भाषाओं को इस्तेमाल करके लोगों को समझाते हैं और बोलते हैं, उस भाषा में हम इस पूरे कहानी को संक्षेपण किए हैं, बोले तो समरी तैयार किए हैं। और आप शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा। मुझे पता है कि आप और जगह से भी तैयारी कर रहे होंगे, बट यहाँ से देख करके आपको पूरा का पूरा बात ही बातों में, ठीक है ना, अच्छे ढंग से आपको पूरा का पूरा कहानी दिमाग में फिट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, a_pinch_of_snuff, सुंघनी की एक चुटकी। कहानी से इस चैप्टर का नाम तो मैच नहीं कर रहा है, लेकिन यूं कहो तो सुंघनी की एक चुटकी कहीं कहीं ये शब्द आ रहे हैं, जिसकी वजह से मान के चलिए कि ये चैप्टर का नाम पड़ा हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इसका मैनिफेस्ट को समझ लीजिए। यहाँ पर है कि इसके राइटर कौन है, तो Manohar Malgonkar, Manohar Malgonkar. तो जाहिर सी बात है कि इस चैप्टर के राइटर का नाम याद करने का एक बहुत ही अच्छा लॉजिक और ट्रिक है कि जब हम लोग किसी से खैनी मांगते हैं, यानी एक चुटकी खैनी मांगते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि थोड़ा एक चुटकी खैनी दे दो, यानी माल दे दो, तो माल से मालगोंकर याद रहेगा। तो फाइनली राइटर इसके कौन है, Manohar Malgonkar. अच्छा, इनकी वर्क क्राइटेरिया भी जान लें कि ये करते क्या थे, ठीक है ना। इस कहानी में इनका रोल क्या है, तो इस कहानी में इनका रोल है असिस्टेंस ऑफिसर, यानी सहायक अधिकारी के रूप में। कहाँ पर, तो इन द कैबिनेट, यानी मंत्रियों के बीच, यानी मंत्रियों के बीच ये जो राइटर है ना, जो अपना short story a_pinch_of_snuff नामक चैप्टर को जो लिखे हैं Class 12 English के तीसरे चैप्टर में, तो कहीं ना कहीं से ये कैबिनेट में ये क्या रहते हैं, असिस्टेंस ऑफिसर रहते हैं। इनकी जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ है 12 जुलाई 1913 को और इनकी मृत्यु हो गई 14 जून 2010। अगर 2010 में जो विद्यार्थी, जाहिर सी बात है कि आप क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थी हैं तो 2010 में तो जाहिर सी बात है कि आपका होश होगा, आप जिंदा होंगे, ठीक है ना, आप लिविंग लाइफ जी रहे होंगे। तो खैर हमारी और आपके ज़िंदगी के बीच इनकी मृत्यु हो गई। एनीवे, तो हम लोग बात करते हैं कि शॉर्ट स्टोरी है, ये क्या है, A_pinch Of Snuff नामक चैप्टर जो है ना, ये एक शॉर्ट स्टोरी है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दें कि A_pinch Of Snuff नामक चैप्टर जो है ये स्टोरी है कि ऐसे है, ठीक है ना, तो आपको बताना होगा कि यह एक स्टोरी है। Many characters are involve in this story, बहुत ही इत्मीनान से समझना है। इसमें इस कहानी में देखिए, कोई भी कहानी होता है ना तो कहानी का कुछ कैरेक्टर होता है, ठीक है ना। मान के चलिए कि कोई भी कहानी हम लोग बना रहे हों तो उस कहानी में दो चार लोग होते हैं, उनका अलग-अलग कैरेक्टर होता है, ठीक है ना। कोई विलेन का रोल प्ले करता है तो कोई हीरो का रोल प्ले करता है, तो कोई हीरोइन का रोल प्ले करता है, तो कोई माँ का रोल, तो कोई दादा का रोल, तो कोई दादी का रोल, तो अदरक लहसुन प्याज, हर तरीके के रोल को प्ले करने वाले होते हैं, इसी को कैरेक्टर कहते हैं। तो इस कहानी में, ठीक है ना, बहुत सारे कैरेक्टर हैं। कैरेक्टर्स को मैं ऑलरेडी लिख दिया हूँ, दर्शा भी दिया हूँ। कैरेक्टर को मोटा मोटी जान लीजिए कि कोई राइटर रहता है तो राइटर तो ऑलरेडी Manohar Malgonkar जी हैं, राइटर की माँ होती है और उनके मामा होते हैं और वेलफेयर मिनिस्टर भी होते हैं और द पार्टी बॉस वगैरह जो भी हैं इसमें इस कहानी के कैरेक्टर हैं, ठीक है ना। इसमें ये लोग रहते हैं और इन्हीं लोगों से कहानी शुरू से लेकर अंत तक बनता है। लेकिन पूरी कहानी को जब आप लिख ही देंगे तो आपका समय भी काफ़ी कंज्यूम होगा और यही पूरे जो है ना कहानी को लिखने में आपका पूरा का पूरा समय चला जाएगा। लेकिन आपसे जो क्वेश्चन पूछता है ना, वो कहता है कि दिए गए चैप्टर का समरी लिखना है। समरी का मतलब होता है पूरे कहानी को आप पढ़े होंगे, क्लास ट्वेल्व इंग्लिश के प्रत्येक चैप्टर को पढ़े होंगे और दिए गए चैप्टर का जो है ना सारांश लिखना है, मतलब कि उसका शॉर्टकट बात क्या है वो लिख दीजिए कि इस कहानी से आपने क्या सीखा, उसका संक्षेपण लिख देना। सपोज मान के चलिए मैं एक लंबी कहानी आपको सुनाऊँ और लंबी कहानी सुनने के बाद मैं आपसे पूछूं कि बताइए कि मैंने जो पूरी कहानी सुनाया, इस कहानी का छोटा मतलब करके अगर आपको किसी को समझाना है, यानी दो तीन मिनट में समझाना है, तो हम कहना क्या चाह रहे हैं ज़रा बताइए। मान के चलिए आपको सिवान जाने के लिए या गोपालगंज जाने के लिए या सारण जाने के लिए या पटना जाने के लिए या गोरखपुर जाने के लिए या कहीं भी किसी भी अदर स्टेट में या ज़िला में जाने के लिए अगर हम आपको मोटिवेट कर रहे हैं, आप जाने के लिए तैयार नहीं हैं, तो मैं कई एग्जाम्पल दे रहा हूँ, दस बीस दोस्तों की एग्जाम्पल दे रहा हूँ और अंततः आपको इसी चीज़ के लिए प्रेरित कर रहा हूँ कि आपको मेरे साथ चलना चाहिए। तो अंततः मैं कहना क्या चाहता हूँ कि आपको मेरे साथ चलना चाहिए। उसी तरीके से कहानी को हम लोग पूरा पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद हम लोग उसका संक्षेपण करते हैं। उसी संक्षेपण को आपको पाँच नंबर के लिए एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए इसका समरी जो पूछता है ना, वो बोलता है कि हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स में लिखना होता है, यानी कि सौ से एक सौ बीस वर्ड में लिखना होता है। अब स्टूडेंट क्या करते हैं ना कि हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी मतलब ये नहीं देखते हैं कि कितने वर्ड में लिखना होता है और पूरा भर पेज लिख देते हैं। मतलब बोले तो तीन चार पेज यहीं लिख देते हैं, लगता है क्या कि हमको पूरा पाँच का पाँच फुल नंबर मिल जाएगा। देयर इज नथिंग एज मेरे स्टूडेंट। आप समझ लीजिए कि आप सौ से एक सौ बीस लिखिए या तीन सौ वर्ड में लिखिए, मिलेगा आपको पाँच ही नंबर, ठीक है ना। तो इसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लिखिए और समझिए। देखिए बहुत ही मज़ेदार है, कहानी को मैं शॉर्ट कर दिया हूँ, समझना है मोटा मोटी। A pinch of Snuff, ये चैप्टर का नाम हो गया, was written by Manohar Malgonkar. ये किसी को भी मतलब आसानी से इसका हिंदी निकालने आ जाएगा। देखिए A pinch of Snuff नामक जो चैप्टर है ना, ये लिखा गया है Manohar Malgonkar के द्वारा। तो इसके राइटर का भी नाम पता चल गया कि who is the writer of a pinch of snuff, तो आप कहेंगे Manohar Malgonkar. Many characters are involve in this short story या स्टोरी, ठीक है ना। अब देखिए कि मैं इसी बात को एक लाइन में मैंने जब लिख दिया और प्रत्येक वर्ड को काउंट करेंगे तो यहीं से काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, मतलब ऐसे करते करते यहीं पर पच्चीस वर्ड हो गए। अब जरा सोचिए कि ऐसे ऐसे चार पैराग्राफ लिख देंगे तो सौ वर्ड तो तैयार ही हो जाएंगे। तो सोचिए कितना मज़ेदार होने वाला है, कितना बढ़िया समय। कोई भी देखिए बढ़ा चढ़ाकर ज़्यादा लिखना भी बेवकूफ़ी ही है, मतलब कहानी का संक्षेपण देना है। तो सुनिएगा ध्यान से, ये क्या कह रहा है कि pinch of snuff was written by Manohar Malgonkar, many characters are involve in this story, ठीक है ना। इसमें बहुत सारे कैरेक्टर है इस कहानी के, बहुत सारे पात्र हैं, जैसे कि कोई मदर है तो कोई मेटरनल अंकल बोले तो मामा है, तो कोई वेलफेयर मिनिस्टर कल्याण विभाग का मंत्री है, कल्याण मंत्री है तो द पार्टी बॉस रहता है, तो कोई पार्टी का बॉस रहता है, इट इज अदरक लहसुन प्याज। This story is very exciting, ये स्टोरी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग है। ह्यूमरस बोलिए या कॉमिकल बोलिए, यानी हंसी लाने वाली, हंसी लाने वाली ये कहानी क्यों है? क्योंकि कोई मान के चलिए कि किसी से मिलने के बहाने जाता हो और अपने आप को एक मिडिल क्लास फैमिली ना दर्शा करके एक अपर क्लास फैमिली दर्शा करके उसके बराबरी कर रहा हो, तो ये तो हंसी आने वाली बात है ना। सपोज मान के चलिए कि अपने आप को अगर आप अमिताभ बच्चन बन रहे हैं या सलमान खान बन रहे हैं और बोल रहे हैं कि मैं सलमान खान के बहुत करीबी हूँ, तो ये थोड़ा हंसी इसलिए आ जाती है कि आ, भले ही आप सलमान खान के करीबी ना हो, लेकिन अपने आप को आप दर्शा रहे हैं कि मैं सलमान खान के बहुत करीबी हूँ, तो इससे किसी को भी हंसी आएगी। तो इसमें बहुत हंसी आ रही है, ठीक है ना। अब सुनिएगा ध्यान से, at the beginning of the story, यानी कहानी की शुरुआत में ऑथर्स मदर यानी लेखक की माँ इन्फॉर्म्स हर सन, अपने बेटा से क्या करती है, सूचना देती है। किस प्रकार की सूचना देती है जरा देखिए तो, अबाउट his coming नानू काका, यानी कि उसके नानू काका के आने की सूचना देती है। ध्यान से सुनिएगा, at the beginning of the story, इस कहानी की अब शुरुआत हो रही है। एकदम कहानी को डिजाइन कीजिए अपने दिमाग में, बहुत अच्छा से सोच समझ करके मैं इस कहानी को डिजाइन किया हूँ और संक्षेपण किया हूँ। यानी कि कहानी की शुरुआत में हो क्या रहा है कि जो लेखक की माँ है ना, वो अपने बेटे से एक सूचना देती है और कहती है कि बेटा सुनो, माने नानू काका आ रहे हैं, ठीक है ना। और नानू काका कौन रहते हैं, तो who is the brother of writer's mother, जो नानू काका के, नानू काका कौन रहते हैं, तो लेखक के माँ के भाई रहते हैं। फिर से सुनिएगा ध्यान से कि who is the brother of writer's mother, जो किसके भाई होते हैं, राइटर्स मदर की, यानी कि लेखक की माँ के ये नानू काका भाई रहते हैं। समझ रहे हैं, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत ही आसान है जी। अब सुनिए, ऑन दिस मैटर, इस बात पर, ठीक है ना, हालांकि ये जितना भी मैं लिखा हूँ ना, ये ऑलरेडी इसके ऊपर ये लिख दिया हूँ, ठीक है ना, कौन क्या रहता है, किस तरीके से रहता है, मैं ऑलरेडी लिख दिया हूँ, लेकिन फिर भी कहानी में इसको दर्शा दे रहा हूँ, तभी तो लंबा चौड़ा होगा ना, तभी तो मेरा समय बचेगा और बहुत आसानी से यही सब चीज़ लिख करके हम अपना पाँच नंबर ले लेंगे। सुनिएगा ध्यान से, तो who is the brother of writer's mother, जो नानू काका क्या रहते हैं, राइटर्स के, अ, राइटर्स के मामा रहते हैं, मतलब बोले तो राइटर के माँ के भाई रहते हैं। ऑन दिस मैटर, इस बात पर, the writer makes an excuse to his mother, यानी इस बात पर जो राइटर है ना, मेक एन एक्सक्यूज, बहाना बनाता है, टू हिज मदर, वो अपने माँ से, एंड और टॉक्स अबाउट अवॉइडिंग नानू काका, और बात करता है कि नानू काका को मतलब मना कर दो, मना करने के संबंध में, ठीक है ना, क्या करता है राइटर, इस पर एक बहाना बनाता है और अपने माँ से कहता है कि नानू काका को मना करने के संबंध में, माने मना करता है। बट लेकिन मदर डिड नॉट एग्री, लेकिन माँ इस बात पर राजी नहीं हुई। मतलब माँ, मान के चलिए कि उसका बेटा जो लेखक है वो अपने माँ से कहता है कि मतलब नानू काका आ रहे हैं, तो ये कहता है ना कि माँ नानू काका को मना कर दो कि नहीं आए, ठीक है ना। अब क्या सोच करके मना करता है, अब यहाँ पर थोड़ा सा देखिएगा, ठीक है ना। बट लेकिन मदर डिड नॉट एग्री, लेकिन माँ इस बात पर राजी नहीं होती है, विद दिस पॉइंट, इस बात पर, ठीक है ना, विद दिस पॉइंट. एकदम आपके भाषा में जो इंग्लिश आमतौर से जो बोलचाल में जो हम लोग दिस डैट करके एम ई आर लगा करके जो कहानी को हम लोग लिखते हैं ना, वो उस भाषा में मैं लिखा हूँ। इट इज़ बिकॉज, क्योंकि, अच्छा देखिए ये इस बात पर राजी, राजी क्यों नहीं होती है, माने मान के चलिए कि लेखक कहता है माँ से कि नानू काका को आने के लिए मना कर दो, तो वो कहती है नहीं मैं इस बात पर राजी नहीं हूँ। इट इज़ बिकॉज, क्योंकि ही, ही बोले तो नानू काका, will be in the train, अब तक वो कहाँ होंगे, ट्रेन में होंगे, एंड और फॉरबिड हिम फ्रॉम कमिंग, आने के लिए मना करना इज नॉट गुड, अच्छा नहीं है, बिकॉज क्योंकि। अब इसके आगे जो अगला पैराग्राफ है इसको ले लीजिए स्क्रीनशॉट और हम लोग उसको भी समझ लेते हैं। तो चलिए बिना देर किया हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को भी समझ लेते हैं बहुत ही आसानी से। हालांकि इसी पैराग्राफ से आपका पूरा मतलब डेढ़ सौ के करीब वर्ड पहुंच जाएंगे, लेकिन फिर भी यहाँ तक आपका समाप्त नहीं होगा। एक और बोर्ड आपको मतलब कुल मिला जुला के एक दो पैराग्राफ और समझना होगा, तब जाकर के इस चैप्टर का द एंड होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है ना कि ही इज कमिंग हियर, माने बिकॉज के बाद he is coming here to meet some minister. वो क्यों आ रहे थे बताइए, तो he is coming here to meet some minister, वो मतलब आ रहे थे, मतलब राइटर के माँ के घर इसलिए आ रहे थे क्योंकि उन्हें क्या करना था, किसी मतलब मिनिस्टर, कुछ मिनिस्टर, कुछ मंत्रियों लोगों से मिलना था। तो he is coming here to meet some minister, ठीक है ना, वो कुछ मंत्रियों से मिलने के लिए आ रहे हैं। क्या कौन कह रहा है, उसकी माँ कह रही है। आफ्टर हियरिंग दिस, माने यह सुनने के बाद, ठीक है ना, द ऑथर थॉट, यानी लेखक ने सोचा या, या सोचा या लेखक को लगा, दैट कि परहैप्स शायद, he will stay here for a month, माने लेखक को लगा, माने ये बात सुनने के बाद कि नानू काका घर आ रहे हैं मंत्रियों से मिलने के लिए, तो लेखक को लगा कि शायद नानू काका यहाँ महीनों दिन रुकेंगे। अच्छा देखिए, कभी-कभी क्या होता है ना कि घर में कुछ ऐसे लोग होते हैं ना जो किसी अतिथि के आने से थोड़ा सा मतलब टेंशन में ज़रूर आ जाते हैं कि अब हमारा अपना ही सब बेड वगैरह रूम वगैरह सब उनको देना पड़ेगा उनके सेवा के लिए, हालांकि सेवा नहीं किया जाएगा तो फिर भी वो भला बुरा कह के जाएगा। तो मान के चलिए कि अब लेखक को थोड़ा टेंशन हो रहा है, ठीक है ना, कि अब नानू काका आएंगे तो यहाँ पर मंत्रियों से मिलने के लिए आ रहे हैं और मंत्रियों से मिलना तो मतलब एक दो दिन में संभव है नहीं, तो यहाँ महीनों दिन शायद रुकेंगे, इसको ये लगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, बिकॉज इट इज़ इम्पॉसिबल, हालांकि मैं वो बात लिख भी दिया, इट इज़ इम्पॉसिबल जो लगा, माने क्या असंभव लगा, it is impossible to meet the minister within two three days, यानी कि दो तीन दिन में मंत्रियों से मिलना ये असंभव है। किसको लगा, लेखक को लगा। ये बात सुनने के बाद लेखक बड़ा मतलब जो है ना टेंशन में आ गया। द ऑथर फेल्ट लाइक, माने ये लेखक को लगा, दिस इज बिकॉज, इसलिए कि क्योंकि he was working as a assistant officer in the cabinet. जैसे कि मैंने पहले ही मैनिफेस्ट में बताया था कि जो इस चैप्टर के लेखक है वो ऑलरेडी इसका कार्य एक असिस्टेंस, ठीक है ना, ऑफिसर का कार्य है, माने मंत्रियों के बीच, ठीक है ना, इस कहानी में। तो देखिए लेखक को ऐसा क्यों लगा, क्योंकि उसको वो जो लेखक जो था ना ऑलरेडी मंत्रियों मंत्रिमंडल में ये सहायक अधिकारी के रूप में कार्यरत था, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है कि जो मंत्रियों के माने कैबिनेट में जो बैठता है या जो उसके इर्द गिर्द में काम करने वाले जो भी सहायक अधिकारी के रूप में होते हैं, तो उसको लग जाता है कि मंत्रियों से मिलना कितना मतलब, अ, इम्पॉसिबल होता है, कितना डिफिकल्ट होता है, क्योंकि एक दो दिन में मंत्रियों से डायरेक्ट जा कर के मिल लेना ये आसान नहीं होता। इसलिए ये कह रहा है कि मतलब दो तीन दिन में मिलना ये इम्पॉसिबल है। अब आइए अगला बात समझते हैं। एनीवे जो भी हुआ, मतलब एनीवे माना, अ, जो भी हुआ, द ऑथर लेखक रीच द स्टेशन, माने ये बात सुनने के बाद, माने मम्मी से लेखक की वार्तालाप जब ख़त्म होती है तो मतलब जो भी हुआ, लेखक जो है ना स्टेशन पहुंचता है, क्योंकि अब तो रिसीव तो करना पड़ेगा ना जी। तो द स्टेशन, ठीक है ना, वो लेखक क्या करता है, स्टेशन पहुंचता है टू रिसीव नानू काका। किसको रिसीव करने के लिए, नानू काका को। वो अपने मामा को रिसीव करने के लिए स्टेशन पहुंचता है। ही नानू काका वाज, माने जो नानू काका थे, लुकिंग लाइक ब्राह्मण। अब जब वो देखा कि ट्रेन पर से उतर रहे हैं, ठीक है ना, तो ट्रेन पर से ट्रेन ट्रेन पर से जब नानू काका उतर रहे थे तो मतलब राइटर देखा यानी ऑथर देखा, लेखक, कि वाह ये तो बिल्कुल जो है ना एकदम ब्राह्मण की तरह दिख रहे हैं। और ब्राह्मण का लुक कैसा होता है भाई, जैसा मतलब ब्राह्मण का लुक होता है वैसा ही दिख रहा था। बिकॉज क्योंकि ही वाज लॉन्ग मास्टेक, उसका क्या था, लंबी मूछें थी। A towel was on the shoulder, एक माने कंधे पर एकदम जो है ना टॉल था, ठीक है ना। आफ्टर मीटिंग माने मिलने के बाद किससे, नानू काका और लेखक के बीच जब मुलाकात हुई, वे Nanu Kaka asked him to meet the minister, जब नानू काका लेखक से मंत्रियों से मिलने की बात करते हैं, राइटर बिकेम, लेखक जो है ना, राइटर बिकेम साइलेंट, लेखक जो है ना साइलेंट हो जाता है। भाई क्यों साइलेंट हो जाता है? क्योंकि उसको पता होता है कि मंत्रियों लोगों से मिलना इतना आसान नहीं होता है। लेकिन क्या कहूँ आपको बताएं, देखिए अक्सर क्या होता है ना कि मान के चलिए कि किसी पेरेंट्स को अपने बेटा बेटी के प्रति इतना गर्व हो जाता है ना कि भले ही वो असिस्टेंट ऑफिसर के रूप में हो, चाहे वो यहाँ पर पीओ के रूप में काम कर रहा, पीए के रूप में काम कर रहा हो, या आरओ के पद पर काम कर रहा हो, या मान के चलिए कि बहुत ही मतलब क्या बताएं, बहुत ही छोटे लेवल पर हो, लेकिन हर पेरेंट्स को अपने बेटा बेटी के प्रति बहुत ज़्यादा गर्व महसूस होता है। वो मतलब अगर उसके इर्द गिर्द में मान के चलिए कि कैबिनेट में, मंत्रिमंडल में अगर ये सहायक अधिकारी के रूप में है तो क्या, लेकिन माँ को लगता है ना कि मेरा बेटा तो कैबिनेट में रहता है, तो जाहिर सी बात है सहायक अधिकारी को तो मंत्रियों से मिलाना बहुत आसान होगा, एकदम यूँ चुटकियों का खेल होगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर ऐसा बात नहीं है। ये लेखक की माँ को भले ऐसा लग रहा है कि मिलना आसान है, लेकिन लेखक की माँ को ये नहीं पता होता है कि बेटा मेरा सिर्फ और सिर्फ एक असिस्टेंट ऑफिसर रहता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बात क्या होता है, एंड और शोज हिमसेल्फ दैट, ठीक है ना, I can't arrange for his meeting, यानी कि वो अपने नानू काका यानी मामा से कहता है, मतलब अपने आप को अपने खामोशी को दिखाते हुए कहता है कि ये आपको मंत्रियों लोगों से मिलाना और मीटिंग के लिए अरेंज करना ये हमारे लिए इम्पॉसिबल है। I can't arrange for his meeting, यानी उस मीटिंग को मैं मतलब अरेंज नहीं कर सकता हूँ। इट इज़ बिकॉज, क्योंकि the author was an under secretary on probation, यानी वो पेशे से क्या था, एक सहायक अधिकारी के रूप में कार्यरत था। एंड हैज़ बीन टॉट, और उस लेखक को ऑलरेडी सिखाया गया था to regard minister higher than God, यानी कि भगवान से भी ऊंचा उसको दर्जा मतलब जो है ना मंत्रियों को दिया जाता है। ऐसे माने सहायक अधिकारी के रूप में कार्यरत जो लेखक था उसको ये सिखाया गया था, बताया गया था। यानी कि मंत्रिमंडल में रह रहे मंत्रियों को जो है ना गॉड से ऊंचा दिखा करके उसके रेस्पेक्ट को दिखाया गया था सहायक अधिकारी को। तो इस बात को लेकर के बड़ा चिंतित था कि उन लोगों को जो गॉड से ऊंचा मतलब जो है ना माने क्या है, ऊंचा दिखाया गया है। तो ज़रा सोचिए कि मान के चलिए कि वो सेकेंड गॉड की तरह है, तो हम वहाँ पर डायरेक्ट जा कर के आपको मिलवाना या मैं खुद जा कर के मिलूँ, ये संभव नहीं है। एनीवे आगे बढ़ते हैं इस कहानी के साथ। और क्या होता है, when Nanu Kaka reached home, जब नानू काका घर पहुंचते हैं, द राइटर, यानी कि रास्ते की बात होती है, ये रास्ते की बात होती है। फिर नानू काका क्या होते हैं, घर पहुंचते हैं। The writer's mother was very happy, writer की जो माँ होती है ना, वो अपने भाई को देख करके बड़ा खुश होती है। जाहिर सी बात है कि अगर आप भी अपने बहन के घर जाएंगे तो आपकी बहन आपको देख करके बड़ी खुश होगी, लगेगा कि मेरा भाई बहुत दिन बाद हमसे मिलने के लिए आया। वो अलग बात है कि किसी मंत्री से मिलने के लिए आया हो या अलग बात है किसी अधिकारी से मिलने आया हो, बट मेरा भाई मेरे घर मेरे पास भी तो आया है ना, तो बड़ी खुशी होगी। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, द राइटर, लेखक, reaches north block with Nanu Kaka to meet the minister, यानी कि वो लेखक अपने नानू काका को लेकर के नॉर्थ ब्लॉक मिनिस्टर से मिलाने के लिए जाता है। व्हेन ऑथर, जब लेखक सेंड हिज नानू काका, जब अपने नानू काका को भेजता है हिमसेल्फ स्वयं कि नानू काका आप खुद जाइए, to meet the welfare minister, कल्याण मंत्री से मिलने आप खुद ही जाइए, मतलब वो नहीं जाता है, डर से नहीं जाता है, क्योंकि उसके दिमाग में एक बात फिट कर दिया गया रहता है कि देखो मंत्री जो होते हैं ना वो <laughs> मतलब गॉड से भी ऊंचा दर्जा उनको दिया गया रहता है, इस बात को दिमाग में उसको फिट कर दिया गया रहता है, जिसके वजह से जो है ना असिस्टेंट ऑफिसर के रूप में कार्यरत जो राइटर था वो इस बात से डर रहा था, बोला कि नानू काका आप खुद ही चले जाइए मिलने के लिए, ठीक है ना। अब होता क्या है ना कि आफ्टर टू थ्री आवर्स, माने जब नानू काका चले जाते हैं मिलने के लिए, after two three hours Nanu Kaka returns abusing in his Marathi language. अब नानू काका उधर से लौटते हुए आ रहे हैं, और लौटते हुए आ रहे हैं तो खाली नहीं, मतलब गाली देते हुए आ रहे हैं, अपने मतलब मातृभाषा मराठी में वो गाली देते हुए लौट रहे हैं, because Nanu Kaka did not meet the minister, क्योंकि नानू काका को मिनिस्टर से मुलाकात नहीं होती है। तो यहाँ तक हो गया आपका पूरा का पूरा, मतलब पूरा का पूरा नहीं, सॉरी, मतलब इसके बाद भी और पैराग्राफ है और उसके बाद चैप्टर का द एंड कर देंगे। यानी यहाँ पर जो भी मैंने लिखा उसको पूरा अच्छे ढंग से मैंने आपको समझाने की कोशिश किया, आपको ज़रूर समझ में आ रहा होगा, नहीं समझ में आ रहा होगा तो वीडियो को एक दो बार और देख लीजिएगा। आई गारंटी कि आपको बहुत ही अच्छे ढंग से समझ, समझ में आएगा, क्योंकि मैं प्रत्येक लाइन को बहुत ही अच्छे ढंग से और बहुत ही अच्छा संक्षेपण करके मैं आपके बीच इस वीडियो को शेयर कर रहा हूं। तो यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट और देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ को और उसको भी समझ लेते हैं। सो फाइनली अब हम लोग चैप्टर को द एंड करने की ओर चल चुके हैं, मतलब इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आपका चैप्टर का द एंड होने वाला है। तो चलिए हम लोग बारीकी से समझ लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा, when they were returning home, जब वहाँ से मिनिस्टर से मुलाकात नहीं हुई तो जब वो घर फिर लौट रहे थे, ठीक है ना, when they were returning home, तो यहाँ पर देखिएगा someone was saying something to the author by making hand gesture.
यानी कि जब वो लोग वापस लौट रहे थे, यानी कि जब मंत्रियों से मुलाकात नहीं हुई, तो नानू काका और राइटर दोनों गाड़ी में बैठे और वापस जैसे ही आ रहे थे तो वहाँ से क्या था कि एक व्यक्ति ने हाथ से इशारा करते हुए कुछ कहा, ठीक है ना। ऑन दिस एक्टिविटी, यानी इस एक्टिविटी को देख करके नानू काका आस्क, नानू काका पूछते हैं डैट। अच्छा, नानू काका किससे पूछेंगे? जाहिर सी बात है कि अपने वो राइटर से पूछेंगे, यानी अपने आ, क्या बोलते हैं भाई के लड़का से ही, आ, अपने माँ के लड़का से ही पूछेंगे, मतलब यूँ बोले तो आ, अपने भगिना से ही पूछेंगे, क्योंकि मान के चलिए कि राइटर की माँ का भाई अगर है तो राइटर का वो मामा ही लगेगा, तो वो अपने भगिना से पूछेगा। तो यहाँ पर क्या है कि ऑन दिस एक्टिविटी, यानी इस एक्टिविटी को देख करके, इस मोमेंट को, इस क्षण को देख करके नानू काका आस्क, नानू काका पूछते हैं डैट कि हु इज दैट पर्सन, वो व्यक्ति कौन है, यानी जो इशारा किया आखिर वो क्या इशारा किया, वो व्यक्ति कौन है। देन राइटर सेज, उस समय माने तब राइटर सेज, राइटर कहता है डैट कि he is Sohan Lal is Ratiram son, यानी कि ही इज सोहन लाल, वह सोहन लाल है, इज रतिराम सोन यानी रतिराम का लड़का। Who is the boss of party, party in the Delhi, यानी जो दिल्ली में पार्टी बॉस रहता है, यानी क्या रहता है, दिल्ली में पार्टी का बॉस रहता है। अब इस बात को सुन करके, यानी after hearing, after hearing this Nanu Kaka, यानी कि ये बात सुन करके नानू काका, क्योंकि अब उनको लग रहा है कि अब मेरा भगिना जो कि सहायक अधिकारी के रूप में रह करके भी हमसे नहीं मिलवा सका, ठीक है ना, मंत्रियों से नहीं मिलवा सका, वो डायरेक्ट हमको अकेला बोल दिया कि जाइए नानू काका आप मिल करके आ जाइए, जाइए मामा जी मिल करके आ जाइए, और मैं नहीं मिल पाया, तो मुझे लगता है कि मैं अकेला नहीं मिल पाऊँगा, मुझे इसी तरीके से टार करके महीनों दो महीने लगा सकता है, तो क्यों ना हम किसी पार्टी बॉस को पकड़ते हैं जो अपने आप में काफ़ी बेहतर और अच्छा लेवल वाला होगा, और पार्टी बॉस से मंत्रियों का काफ़ी मतलब जो है ना लगाव होता है, अक्सर पार्टी बॉस में, पार्टी में मतलब मंत्रियों जाते आते रहते हैं। तो इसके दिमाग में ये आया कि चलो भाई अब ऐसा करते हैं कि मतलब अब हम पार्टी बॉस से ही मिलते हैं। तो आफ्टर हियरिंग दिस नानू काका, यानी इस बात को नानू काका सुनने के बाद एक्साइटेड हो जाते हैं, एक्साइटेड टू मीट माने मिलने के लिए, and one day meet to Sohanlal, और एक दिन वो सोहनलाल से मिलने के लिए चले भी जाते हैं, एंड टॉकिंग और बात करते हैं। अब देखो वहाँ पर बात करने के लिए सोहनलाल से, मान के चलिए पार्टी का बॉस है ना, तो थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा करके ना बात करना है। तो नानू काका के अंदर एक बहुत बड़ी मतलब प्लस पॉइंट ये थी कि अपने आप को मिडिल क्लास ना दिखाते हुए, अपने आप को लोअर ना दिखाते हुए, अपने आप को हायर और अपर क्लास की श्रेणी में मतलब अपने सोच को रखते हुए मैंने अपने आप को इतना अच्छा लेवल दिखाते हैं, किसी भी बड़े बड़े लोगों से मिलकर के अपने आप को इतना नहीं कहा जाता डींग हाँकना, मतलब डींग हाँकने का प्लस पॉइंट इनके पास था, यानी कुल मिला जुला करके ये अपने आप को किसी से भी बड़े लोगों से मिलते थे ना तो ये मतलब अपने आप को बहुत बड़ा दिखाते हैं।
और कहते हैं कि मेरा भी पहचान बड़े बड़े लोगों से है, इनको जानते हैं उनको जानते हैं। तो इससे क्या होता था ना कि बड़े बड़े लोग जो है ना थोड़ा देर के लिए मतलब इस बात को सुनने के लिए एक्साइटेड हो जाते थे कि अगर ये आदमी है, अगर हमारे हमसे मिलने के लिए आया है और इतनी बड़ी बड़ी बातें करे तो कहीं ना कहीं कुछ तो है ना। तो यहाँ पर क्या होता है ना कि after hearing this Nanu Kaka excited to meet and one day meet to Sohanlal, और डेफिनेटली वो मोहन सोहनलाल से मिलने के लिए चला भी जाता है जो दिल्ली में पार्टी बॉस रहता है। टॉकिंग विथ फ्लैटरिंग, यानी कि पूरी तरीके से चापलूसी बतियाते हुए कि मैं ये हूँ वो हूँ this that वगैरह, ये चूँकि कहानी का संक्षेपण करना है ना, अब ये सब चीज़ लिखना थोड़ी ज़रूरी है कि सोहनलाल अब खूब चपलूसी बतियाता है और चपलूसी में क्या बतियाता है ये सब लिखेंगे तब तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो चपलूसी बतियाते हुए, ठीक है ना, क्या करता है Nanu Kaka talks about meeting the minister, और उसी समय चपलूसी बतियाते हुए उस सोहनलाल से जो पार्टी का बॉस रहता है उसे कहते हैं क्या कि हमको मिनिस्टर से वैसे मतलब मिलना है, मैं मिलने के लिए ही आया हूँ। तो यहाँ पर होता क्या है ना कि ऑलरेडी सोहनलाल थोड़ा बहुत कोऑपरेट करते हैं। एनीवे बहरहाल जो भी हो, मतलब एट लास्ट अंत में नानू काका मीट्स द मिनिस्टर, वो मंत्री से मिल भी जाते हैं चपलूसी बतिया करके। And he goes to his house, और वो अपने घर चले जाते हैं द नेक्स्ट डे, अपने घर चले जाते हैं अगले दिन, द नेक्स्ट डे, ठीक है ना। तो यहाँ होता है पूरा का पूरा चैप्टर का द एंड. मुझे पूरा का पूरा विश्वास है कि मैंने जो कहानी का संक्षेपण, हम लोग जो अपनी बोलचाल की भाषा में जो हम लोग इंग्लिश इस्तेमाल करते हैं, जिस बोलचाल की भाषा में हम लोग जो इंग्लिश इस्तेमाल करते हैं उसी बोलचाल की भाषा में जो मैंने संक्षेपण, जो समरी मैंने तैयार किया बड़े ही मेहनत और मशक्क़त के साथ, तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छे ढंग से समरी समझ में आया होगा। अगर देखिए पूरा का पूरा अगर समझ करके अगर आप तीन चार बार लिख देंगे ना, तो मुझे लगता है कि पूरा का पूरा ये आपको समरी दिमाग में फिट हो जाएगी और समरी अगर पूछ देगा तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बड़ा चैप्टर था इसलिए थोड़ा सा बनाने में काफ़ी समय लग गया, फिर दो तीन दिन समय लगेगा। नेक्स्ट चैप्टर का समरी हम बना करके बहुत जल्दी वीडियो अपलोड करेंगे। लाइन बाय लाइन से मैंने बोला हूँ, मैं ऑलरेडी आपके बीच इस बात को प्रॉमिस कर चुका हूं कि प्रोज सेक्शन पूरे ग्यारह चैप्टर ग्यारह दिन में समाप्त हो जाएगा, यानी ग्यारह दिन में ग्यारह वीडियो और ग्यारह वीडियो के माध्यम से पूरा का पूरा चैप्टर का समरी समाप्त कर देंगे। उसके बाद से अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो हम क्या करेंगे, आपको ग्रामर भी पढ़ाना शुरू कर देंगे, जो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो जहाँ से जिस ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ क्वेश्चन बनते हैं, जिस ग्रामर से जो जिस टॉपिक से मतलब ग्रामर के जिस टॉपिक से बोर्ड एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं उसी से उसी टॉपिक को मैं पढ़ा भी दूंगा अगर आप लोग कहेंगे तो, अगर आप लोग कमेंट करें तो बहुत ही अच्छे अंदाज में मैं आपको पढ़ा दूंगा। अच्छा, कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, थोड़ा सा आप समझ लीजिए, इसीलिए मैं इसको लास्ट में रखा हूँ, ठीक है ना। देखिए, हमारे इस Gyapan Academy के इस चैनल से इंग्लिश की भी तैयारी कराई जा रही है, हिंदी की भी और उर्दू की भी, यानी क्लास ट्वेल्व का क्लास ट्वेल्व का पूरा का पूरा लैंग्वेज जो अगर लिया है विद्यार्थी, जाहिर सी बात है वो किसी भी फैकल्टी से हो, मतलब कहीं ना कहीं से दो लैंग्वेज तो ज़रूर लिया होगा, और दो लैंग्वेज पूरे दो सौ नंबर का है, मतलब Gyapan Academy से आपको पूरा का पूरा दो सौ नंबर की अच्छी तैयारी कराया जा रहा है, ठीक है। अगर इस चैनल पर अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने दोस्तों में इस बात को इन्फॉर्म कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है ना, और बताइए कि ये क्लास ट्वेल्व की तैयारी का पूरा का पूरा लैंग्वेज का ठीका ले चु-, ले चुका है Gyapan Academy. हिंदी की भी तैयारी और उर्दू की भी तैयारी, ठीक है ना। हिंदी और उर्दू की तैयारी मतलब जो है ना, उर्दू की तो स्पेशली मतलब मुस्कान मैम हैं जो बहुत ही अच्छे ढंग से आप लोग की तैयारी करवा रही हैं, और हिंदी में पूरा का पूरा मुस्कान मैम हिंदी भी तैयारी करवा रही हैं और थोड़ा बहुत अमित सर भी इसमें कोऑपरेट कर देते हैं, बहुत ही मज़ा आ जाता है। मतलब क्लास ट्वेल्व हिंदी और उर्दू का तो टेंशन ही ख़त्म, मतलब पूरा का पूरा। अच्छा, इंग्लिश की बात आए तो इंग्लिश भी ऑलरेडी मेरा पहले का प्लेलिस्ट बना हुआ है, क्रैश कोर्स मैं अच्छा तरीके से पढ़ाया भी हूँ। अगर वो चीज़ें छोड़ करके ये पढ़ना चाहते हैं लेटेस्ट, तो आप रेगुलर बन जाइए, आपको इंग्लिश का टेंशन लेने की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको पूरे के पूरे चैप्टर का, चैप्टर का नाम और उसके राइटर का नाम का भी पूरा ट्रिक आपके बीच शेयर करूंगा। हालांकि मतलब पिछले साल मैंने शेयर किया था, खूब भरपूर वीडियो को देखा गया था, कमेंट भी आया था कि हाँ आपने सर बहुत अच्छा ट्रिक और लॉजिक बताया, ठीक है ना। क्योंकि चैप्टर का नाम और राइटर के नाम से मैच कराने का पाँच नंबर का आता है, तो वो भी मैं लॉजिक और ट्रिक बताऊँगा। और अंत में मैं ये कहना चाहूँगा कि इंग्लिश जो हंड्रेड मार्क्स का है और हिंदी जो हंड्रेड मार्क्स और उर्दू हंड्रेड मार्क्स, टोटल मिला करके तीन सौ नंबर की तैयारी Gyapan Academy करवा रहा है, जिसमें कि आप किसी भी फैकल्टी से आप ट्वेल्व की तैयारी कर रहे हो, दो सौ नंबर यहाँ से क्लियर हो जाने वाला है, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके इस चैनल को पूरी तरीके से प्रचार करने का और पूरी तरीके से लोगों के बीच शेयर करने का माध्यम आप हैं, ठीक है ना। तो बस गुरुदक्षिणा के रूप में हम यही चाहते हैं कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, और अगर आप व्हाट्सएप चलाते होंगे तो स्टेटस भी लगा दीजिए ताकि आपका दोस्त इसका फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।